नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ दिव्या सिंह। देश में ईडी का लगातार ताबड़तोड़ एक्शन जारी है। करोड़ों का खजाना भी ईडी अफसरों के हाथ लग रहा है। वहीं विपक्षी गठबंधन के बड़े बड़े नेता ईडी की रडार पर हैं, जिसके बाद से इनकी रातों की नींद उड़ी हुई है। देश के तमाम हिस्सों में ईडी के एक्शन से हड़कंप मचा हुआ है, जिससे नेताओं और पार्टियों में दहशत का माहौल भी दिखता है और बौखलाहट में तरह तरह की बयानबाजी भी सामने आती है। लेकिन पीएम मोदी का साफ साफ कहना है कि चाहे कुछ भी कर लो, जाँच एजेंसियों की जबरदस्त कार्रवाई रुकेगी नहीं। जो जनता का हक लूटा है उसे लौटाना होगा, चाहे कोई बड़ा नेता हो या मंत्री या फिर किसी राज्य का सीएम ही क्यों ना हो। ईडी ने भ्रष्टाचार से जुड़े लोगों पर शिकंजा कसना तेज कर दिया है। वहीं राशन घोटाला बंगाल की tmc के कई नेताओं की गले की फांस बन चुका है। अपने नेताओं पर हो रही कार्रवाई के बाद ममता बनर्जी पूरी तरह से बौखलाई हुई हैं। पश्चिम बंगाल में ईडी की ताबड़तोड़ एक्शन से तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। किसने बढ़ाई ममता बनर्जी की टेंशन? पश्चिम बंगाल में ईडी के एक्शन से बवाल क्यों? छह से ज्यादा जगहों पर क्यों हुई छापेमारी? कैसे अब सामने आया हवाला कनेक्शन? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और ममता बनर्जी की टेंशन भी बढ़ा दी है। ईडी के ताबड़तोड़ कार्रवाई से ममता बनर्जी परेशान हो गई, क्योंकि tmc के कई नेता ईडी की रडार पर हैं और इस बार जो खुलासा हुआ है उसने सभी को हैरान कर दिया है। स्टोरी में आगे बताएँगे ईडी ने फारूक अब्दुल्ला को क्यों थमाया था नोटिस। लेकिन सबसे पहले बात पश्चिम बंगाल में हुई कई जगहों पर छापेमारी की। पश्चिम बंगाल में सुबह सुबह एक बार फिर से ईडी का एक्शन देखने को मिला। राशन घोटाला केस में ईडी ने पश्चिम बंगाल में छापेमारी की। बताया जा रहा है कि छह अलग-अलग ठिकानों पर ईडी का सर्च ऑपरेशन जारी रहा। आरोपियों का हवाला कारोबारियों से कनेक्शन सामने आया है, जिसमें इंडियन करेंसी को विदेशी करेंसी में बदलकर बाहर भेजा गया है, जिसकी जांच अब की जा रही है। दरअसल केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी की कोलकाता जोनल यूनिट के तरफ से करीब आधा दर्जन लोकेशन पर सर्च ऑपरेशन की कार्रवाई की गई। राशन वितरण घोटाला मामले में पिछले महीने भी कई लोकेशन पर सर्च ऑपरेशन की कार्रवाई की गई थी। इस बार राशन घोटाले के आरोपियों का हवाला कारोबारियों के साथ कनेक्शन सामने आया है, जिसे लेकर ईडी ने एक्शन लिया है। भारतीय करेंसी को विदेशी मुद्रा में बदलाव करके विदेश भेजने का मामला है। बता दें कि ईडी की टीम लगातार राशन घोटाले की जाँच कर रही है। इससे पहले भी टीम ने तमाम जगहों पर छापेमारी कर लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें पश्चिम बंगाल के मंत्री और tmc नेता समेत अन्य लोग शामिल हैं। इन लोगों से पूछताछ में कई और लोगों के नाम भी सामने आए। वहीं प्रवर्तन निदेशालय के एक सीनियर अधिकारी ने कहा कि केंद्रीय बलों के साथ ईडी की टीमों ने साल्ट लेक, kaikhali, मिर्जा गालिब स्ट्रीट, हावड़ा और कुछ अन्य स्थानों पर छापेमारी की है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों से पूछताछ की जा रही है, उनमें व्यवसायी और घोटाले में पहले गिरफ्तार किए गए लोगों से करीबी जुड़े हुए लोग शामिल हैं। ईडी अधिकारी ने बताया कि ये छापे राशन वितरण घोटाले से जुड़े हैं। हमें पहले ही गिरफ्तार किए गए लोगों से पूछताछ के बाद इन लोगों की संलिप्तता के बारे में जानकारी मिली है। जांच एजेंसी ने पश्चिम बंगाल में राशन वितरण में अनियमितताओं में कथित संलिप्तता के लिए राज्य के एक मंत्री और एक tmc नेता सहित अन्य को गिरफ्तार किया है। बता दें कि इससे पहले 5 जनवरी के करीब पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना में ईडी की टीम पर हमला किया गया था। इस हमले में ईडी के कई अधिकारियों को चोट आई थी, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। आरोप है कि तृणमूल कांग्रेस के नेता शेख शाहजहां के समर्थकों ने ईडी की टीम पर हमला किया था। अधिकारी राशन वितरण घोटाले की जांच के संबंध में शाहजहां के उत्तर 24 परगना जिला स्थित आवास पर छापा मारने पहुंचे थे। ईडी के अधिकारी राज्य में 15 स्थानों पर छापेमारी करने पहुंचे और शेख का आवास इनमें से एक था। इस मामले में पुलिस ने तीन पर एफआईआर दर्ज की। इनमें से एक एफआईआर ईडी के खिलाफ भी दर्ज किया गया था। इसके बाद से ईडी सुरक्षा बलों को साथ लेकर ही एक्शन लेने के लिए पहुंचती है। मिली जानकारी के मुताबिक जब ईडी अधिकारी सुबह संदेश खाली इलाके में शेख के आवास पर पहुंचे तो बड़ी संख्या में tmc के समर्थकों ने ईडी अधिकारियों और उनके साथ आए केंद्रीय बलों के जवानों को घेर लिया था। इसके बाद उन्होंने प्रदर्शन किया और फिर उन पर हमला किया गया, जिससे वे वहां से जाने के लिए मजबूर हो गए। उन्होंने बताया कि तीन अधिकारी घायल हुए थे और उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा। वहीं पश्चिम बंगाल में राशन वितरण घोटाले के मामले में ईडी ने tmc नेता शाहजहां शेख के खिलाफ समन जारी किया है, जिसके बाद शाहजहां ने अपने वकील के जरिए सीबीआई कोर्ट में जमानत देने का अनुरोध किया है। गौरतलब है कि जनवरी में उत्तर 24 परगना जिले के संदेश खाली में ईडी अधिकारी शेख के घर पर छापेमारी करने गए थे। इस दौरान भीड़ ने उन पर हमला कर दिया था, जिसमें तीन अधिकारी गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे। शाहजहां फिलहाल फरार चल रहा है। उनकी जमानत पर सीबीआई के विशेष कोर्ट 23 फरवरी को सुनवाई करने वाली है। गौर करने वाली बात यह है कि राशन घोटाला बंगाल की सत्तारूढ़ tmc के कई नेताओं की गले की फांस बन चुका है। ईडी ने बीते साल ममता सरकार में कैबिनेट मंत्री ज्योतिप्रिय मलिक को गिरफ्तार किया था, जो घोटाले के दौरान राज्य के खाद्य आपूर्ति मंत्री थे। फिलहाल उनके पास वन विभाग है। इतना ही नहीं, मलिक फिलहाल जेल में भी बंद है, लेकिन सीएम ममता बनर्जी ने अभी भी उन्हें मंत्री पद से हटाया नहीं है, जिसके बाद से कई तरह के सवाल भी उठाए जा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ झारखंड में भी ईडी की कार्रवाई लगातार देखने को मिल रही है। ईडी की टीम राजधानी रांची के कुछ इलाकों में छापेमारी करने पहुंची। जानकारी के मुताबिक ईडी अशोकनगर और कोकर में छापेमारी करने पहुंची। बता दें कि कोकर के अयोध्यापुरी में जमीन कारोबारी रमेश गोप के यहां भी ईडी ने छापेमारी की है।
रमेश गोप बड़गाई अंचल के सीआई भानु प्रताप प्रसाद के करीबी बताए जा रहे हैं और जिस भी ठिकानों पर ईडी की छापेमारी चल रही है वे पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और अभिषेक प्रसाद के करीबी हैं। अब सूत्रों की माने तो ईडी की टीम जमीन घोटाले को लेकर ये छापेमारी कर रही है। आपको बता दें कि जिस जमीन घोटाला मामले में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया है वह जमीन बड़गाई अंचल की है। बड़गाई अंचल की करीब आठ दशमलव पांच एकड़ जमीन मामले में पूर्व सीएम को गिरफ्तार किया गया। बड़गाई अंचल की इस जमीन मामले में राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद भी ईडी की गिरफ्त में है। फिलहाल भानु ईडी के रिमांड पर है और उससे पूछताछ भी जारी है। बता दें कि भानु के घर पर ईडी ने छापेमारी की थी, जिस दौरान उनके मोबाइल से मिली जानकारी के आधार पर तत्कालीन सीएम हेमंत सोरेन, भानु प्रताप प्रसाद सहित अन्य को आरोपी बताते हुए मामला दर्ज कराया गया था। सोरेन के वकील ने पीएमएलए कोर्ट में यह दलील दी है कि सोरेन से पांच दिन के रिमांड में एक सौ बीस घंटे पूछताछ की गई है। ईडी ने हेमंत सोरेन से बीस जनवरी और इकतीस जनवरी को मुख्यमंत्री आवास पर मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ की थी। करीब दोनों ही दिन झारखंड के पूर्व सीएम से आठ आठ घंटे पूछताछ की गई थी। ऐसे में अब और पूछताछ का कोई आधार नहीं बनता है। सोरेन की ओर से महाधिवक्ता ने यह भी दलील दी है कि ईडी ऑफिस में झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री को बेसमेंट में रखा गया, जहां सूर्य की रोशनी भी नहीं मिलती है, जिस वजह से उन्हें रहने में बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है। वहीं दो दिन पहले ही ईडी ने जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन स्कैम से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला को समन भेजा था। दरअसल जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन को साल दो हज़ार एक से दो हज़ार बारह के बीच बीसीसीआई ने क्रिकेट के विकास के लिए एक सौ बारह करोड़ रुपए दिए थे। उस दौरान फारूक अब्दुल्ला एसोसिएशन के चेयरमैन थे। चार्जशीट में लगे आरोपों के मुताबिक फारूक अब्दुल्ला ने अध्यक्ष रहने के दौरान जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के पदाधिकारियों और दूसरे लोगों के खेल के विकास के नाम पर मिले फंड को डाइवर्ट कर उनका निजी फायदे के लिए इस्तेमाल किया था। इस फंड को कई प्राइवेट बैंक अकाउंट और करीबियों को भेजा गया और बाद में इसे आपस में बांट लिया गया। ईडी ने सीबीआई की चार्जशीट को आधार बनाकर दो हज़ार अठारह में इस मामले की जांच शुरू की थी। तो देश के अलग-अलग हिस्सों में ईडी की ताबड़तोड़ एक्शन जारी है। पश्चिम बंगाल में tmc नेताओं की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं, जिससे ममता बनर्जी भी अब टेंशन में आ गई है। हालांकि समय-समय पर बयानबाजी कर ममता बनर्जी जांच एजेंसियों पर अपनी भड़ास निकालती रहती हैं और कई तरह के आरोप भी लगाती रहती हैं, लेकिन किसी भी बयान और आरोप का जांच एजेंसियों पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि वो अपना काम कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि हवाला कनेक्शन सामने आने के बाद ईडी की तरफ से क्या एक्शन देखने को मिलता है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।